फाइनली आज मैं आपको अपनी प्रॉफिट दिखा देता हूं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो हमने जो है तो कल का मैच था लखनऊ वेस्ट दिल्ली कैपिटल दोस्तों, ओके। और यहाँ पे गाइस जो है तो आपने देख सकते हो कि हमने चार लाख प्रॉफिट किया दोस्तों। आईपीएल में मतलब इतना क्राउड होते हुए भी हम चार लाख प्रॉफिट किया, मतलब अच्छा खासा प्रॉफिट किया और एक टीम से। दोस्तों आपको पता होगा कि जो है तो हम क्या है कि मल्टीपल अकाउंट से मल्टीपल टीम बनाते हैं दोस्तों। एक एक अकाउंट में एक एक दो दो तीन तीन चार चार टीम, मतलब जो हिसाब से हमारा कॉम्बिनेशन बन पाता है उसी हिसाब से हम बनाते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको ये बताऊंगा कि आखिर जो हम लगातार प्रॉफिट कर रहे हैं और अपने सब्सक्राइबर को प्रॉफिट करवा रहे हैं, आखिर इसके पीछे का लॉजिक क्या, आखिर इसके पीछे का राज क्या है? क्योंकि भाई आपको, आप भी लगाते हो लेकिन आप लोग का प्रॉफिट ही नहीं होता है, आपका लॉस होता है लगातार। ऐसा क्यों दोस्तों? आखिर क्या गलती आप लोग करते हो कि आप लोग का पैसा लॉस हो जाता है और आप लोग को जो लगाते हो वो भी नहीं निकल पाता है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आप लोग की जो है तो यहाँ पे मैंने अच्छा खासा प्रॉफिट किया और यहाँ पे जो है तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि भाई यहाँ पे हमने कितने रैंक पे आए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने पाँच रैंक पे आए हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने पाँच रैंक पे आए हैं, मतलब दोस्तों देख सकते हो नौ सौ इकहत्तर पॉइंट बना हुआ है। लेकिन गाइस सोचो कि इतना एक करोड़ लोगों में से अगर हम पाँच नंबर पे आके हम जो है तो चार लाख प्रॉफिट कर लिया तो ये कोई छोटी बात नहीं है गाइस, ये बहुत बड़ी बात है। क्योंकि यहाँ पे गाइस जो है तो एक रैंक पे हम रैंक कर रहे थे, लेकिन गाइस जो है तो एक विकेट गिरते ही सारा सब सत्यानाश हो गया, मतलब बिल्कुल नीचे आ गए पाँच नंबर पे, मतलब एक रैंक पे रैंक कर रहा था। सोचो अगर एक रैंक पे आते तो भाई चार छल्ले वाली गाड़ी अपने हाथ में होती और एक करोड़ पचास लाख रुपए अपने हाथ में होता, सोचो। लेकिन जब किस्मत नहीं साथ देती तो गाइस ऐसा ही होता है। लेकिन ये बात मान लो भाई कि किस्मत तभी आपका साथ देगी जब आप लोग भरपूर मेहनत करोगे और सही नॉलेज का इस्तेमाल करोगे सही जगह, क्योंकि आपको पता अगर सही नॉलेज आपके पास नहीं होगी तो भाई आप बिल्कुल अंधी लगाते रहोगे और आप लोग लॉस करते रहोगे। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो चार लाख मैंने प्रॉफिट किया है। अब आपको दिखा देता हूँ कितना दिया है हमको जो है टैक्स काटने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो हमारे अकाउंट में जो पैसे आए देखो यहाँ पे दो लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये, ठीक है। क्योंकि भाई यहाँ पे टैक्स काफ़ी ज़्यादा कटता है, यहाँ पे तीस परसेंट टैक्स काटता है और जो है तो उसकी वजह से काफ़ी जो है तो पैसा कट जाता है। और यहाँ पे देख सकते हो कि भाई यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ। अब बात करते हैं कि आखिर इसके पीछे का राज क्या है, इससे पीछे का लॉजिक क्या है। दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ आपको ये चीज़ समझना है, प्लेइंग इलेवन सबसे पहले नंबर पे बादशाह होती भाई, पिच रिपोर्ट होती, उसके बाद गाइज होती प्लेइंग इलेवन दूसरे नंबर पर, ठीक है। अब आपको मैं प्लेइंग इलेवन समझाता हूँ कि कैसे आपको समझना है। देखो सबसे पहले आप दो पिच जब तभी आपको कंफर्म पिच पता चलेगा भाई जब आपका टॉस हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं एग्जांपल ले लिया इस मैच का। तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो है तो यहाँ पे हैदराबाद का मैच होने वाला है। यहाँ पे देख सकते हो टॉस जीत के इसने फील्डिंग का डिसीजन लिया, ठीक है। और यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी ध्यान रखना है कि आपको कौन सामने वीक टीम है, कौन सामने वीक जो है स्ट्रॉन्ग टीम है, क्योंकि आपको पता अगर यहाँ पे फील्डिंग पिच है, ठीक है। अब यहाँ पे फील्डिंग पिच होते हुए क्या यहाँ पे साफ सब समझ में आ रहा है कि भाई जाहिर सी बात है अगर सामने वाली टीम वीक होगी तो ये उसका विकेट अच्छे से गिराएगा, खूब बेधड़क गिराएगा। अगर जो है तो ये टीम वीक होगी तो ये मान के चलो भाई कि इसका विकेट फिर सामने वाली टीम गिराना स्टार्ट कर देगी, भले टॉस जीत गई तो क्या हुआ, मतलब वही हिसाब ना, जिसकी भैंस उसी की लाठी। <laughs> मतलब भाई अगर जो है तो जो पिच रिपोर्ट मतलब आ गई है, पिच भाई जिसको सपोर्ट कर रही है, और अगर उसके मतलब अगर पिच बैटिंग को सपोर्ट कर रही और जिसके बड़े बड़े बैट्समैन होंगे तो उसकी टीम भारी पड़ जाएगी भाई सामने वाली टीम के ऊपर, सामने वाले बॉलर के ऊपर। और यहाँ पे भी यही सिस्टम है, पिच अगर बॉलिंग है तो जाहिर सी बात जिसके धाकड़ खतरनाक बॉलर हैं जिसके टीम में, तो भाई जाहिर सी बात है इस जो है तो उसकी टीम सामने वाले टीम के बैट्समैन के ऊपर भारी पड़ जाएगी, जाहिर सी बात है। तो भाई इस तरीके से आपको समझना है, एक स्टेप तो आपने समझ लिया, ठीक है। अब आपको समझना, पिच रिपोर्ट भी आपने समझ लिया कि भाई पिच फील्डिंग हो गई, ये माँ बात मान चलो कन्फर्म पिच तभी होगी जब टॉस हो जाएगा, जब भाई जो जो सामने वहाँ पे हैं, ठीक है टीम, अब वहाँ पे कैप्टन दोनों की तरफ हैं। अब भाई कोई कैप्टन बगैर बेवकूफ़ नहीं होता, सब माइंडेड होते हैं, और आप वो माइंड भाई कैप्टन की नज़र से ही सोचोगे तभी आप लोग प्रॉफिट कर पाओगे। अब देखो यहाँ वहाँ पे ना आप हैं ना मैं हूँ, अब कैसे पता चला कि पिच भाई यहाँ वहाँ पे बॉलिंग है, वहाँ पे ऐसे पता चलेगा कि भाई वहाँ पे जो लोग हैं वो लोग पिच को देखते हैं, उसके बाद फिर डिसीजन लेते हैं कि हमको टॉस के बाद पहले बॉलिंग करना चाहिए बैटिंग करना चाहिए, और जिस चीज़ को पिच जो है तो सपोर्ट करती है वही चीज़ को ये लोग भाई डिसीजन ले लेते हैं, बॉलिंग का या बैटिंग का। भाई जो सपोर्ट भाई सामने दिखाई दे रहा है कि भाई पिच को किसको सपोर्ट कर रही है उसी हिसाब से डिसीजन लेते हैं। तो इससे आपको पता चल जाएगा कन्फर्म कि भाई पिच रिपोर्ट क्या है। अब पिच रिपोर्ट भी आपको कन्फर्म पता चल गया। अब आपको देखना है कि कौन बंदा किसमें खतरनाक है, मतलब कि किसमें भाई पिच बॉलिंग भी हो गई है, अब बॉलर किसमें खतरनाक है, आपको ये चीज़ चेक करना है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब अगर आप लोग ये चेक कर लेते हो, अब ये कैसे चेक करोगे, ये आप लोग जब जाओगे dream11 में तो dream11 के रिकॉर्ड से देख सकते हो या आप गूगल के रिकॉर्ड से देख सकते हो कि भाई जब अलाउंस हो जाएगी, जाहिर सी बात है, तो आप वहाँ से भी चेक कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं गाइज कि जब आपने चेक कर लिया, पिच रिपोर्ट हो गई है, टॉस भी हो गए, अब जो है तो आपको ये भी चेक कर लिया कौन भाई बॉलर खतरनाक है, कौन जो है तो सामने वीक बॉलर है, ठीक है। अब ये देखना है कि आखिर प्लेइंग 11 में क्या बता रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई। अगर प्लेइंग 11 समझ लेते हो तो ये समझ लो कि दुनिया कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती, बिल्कुल हमारी तरह भाई अच्छा खासा प्रॉफिट करोगे भाई। हम हर मैच में लगभग लगभग 3 से 5 लाख 10 लाख तक प्रॉफिट कर ही लेते हैं, मतलब गाइस इतना ज़्यादा जो है तो कंपटीशन होने के बाद, लेकिन भाई ये बात मान चलो कि हम लोग इतना प्रॉफिट करते हैं तो इसके लिए भाई हमको जो है तो ज़्यादा इन्वेस्ट भी करना होता है, ये बात मान लेना। और आप लोग भाई ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे तो भाई आप लोगों का भाई लॉजिक लगाना होगा भाई, क्योंकि अगर हम क्या होता है ज़्यादा टीम पे लॉजिक लगा देते हैं तो भाई कहीं ना कहीं हमारा आएगा। और आप लोग अगर हमारी लॉजिक को समझ लेते हो, हमारे स्ट्रेटजी को समझ लेते हो, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पाँच पाँच टीम लगाइए, उसमें ही आपका काम हो जाएगा, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट तो हो ही जाएगा, कुछ ना कुछ आ जाएगा आपका, चाहे लाख ही दो लाख आए साला। अब बात करते हैं यहाँ पे मेन पॉइंट वाली, ठीक है। अब देखो सबसे बड़ी चीज़ होती है यहाँ पे देखो पिच बॉलिंग है, ठीक है, ये अब मैं आपको पिच इसीलिए इसी का भाई टॉस का रिकॉर्ड निकाला हूँ कि पिच बॉलिंग या बैटिंग है और इसी का प्लेइंग इलेवन दिखा रहा हूँ ताकि आपको बिल्कुल क्लियरली समझ में आ जाए। अब देखो यहाँ पे जो है तो मयंक अग्रवाल उतर रहे हैं, ठीक है, ओपनिंग में, उसके बाद अभिषेक शर्मा उतर रहे हैं, उसके बाद राहुल त्रिपाठी उतर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो है तो देखो एक जो है प्लेइंग इलेवन सिस्टम ऐसा है कि यहाँ पे क्या है, बैटिंग जो करेगा उसका तो पता चलता है कि भाई कौन किसके बाद उतरेगा, ठीक है, लेकिन बॉलिंग वाला मैटर ऐसा है कि भाई कैप्टन देखो जब सामने कोई बॉलर अगर पिट रहा है तो ये मान लो तुरंत चेंज कर देगा जो है तो कैप्टन जो होगा कि भाई ये पिट रहा है इसको चेंज करो, दूसरे बंदे को यहाँ पे बॉलिंग करने के लिए बोल दो। तो इस तरीके से बॉलिंग में क्या है कन्फर्म नहीं पता चल पाता है कौन किसके सामने बॉलिंग करेगा, लेकिन लेकिन आप इस तरीके से जो है तो चेक कर सकते हो। जैसे मोटी मिसाल जो हो तो सामने राइट हैंड बैटिंग कर रहा है, ठीक, कोई बंदा, अब अगर जो है सामने वाली टीम स्ट्रोंग है उसके सामने जो है तो बॉलर अच्छे खासे हैं उसके टीम में, ठीक है, और लेफ्टी बॉलर हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। तो भाई जाहिर सी बात सामने अगर राइट हैंड, मोटी मिसाल इनको मैं ले लेता हूँ, ये जैसे राइट हैंड है, ठीक है, अब ये राइट हैंड है और सामने क्या है ये जो है तो मोटी मिसाल, ये जैसे मान लीजिए कि ये बॉलर लेफ्टी है तो इसको तुरंत कैप्टन बोलेगा कि तू बॉलिंग कर, ठीक है, इसके सामने जब ये बॉलिंग करेगा तो क्या होगा, इसको तुरंत गिरा देगा। क्यों गिरा देगा? क्योंकि भाई ये राइट हैंड और राइट हैंड राइट, अगर राइट हैंड बैट्समैन है और राइट हैंड बॉलर भी आ जाएगा तो उसको कंफर्टेबल मतलब महसूस होगा और वो मतलब ठोकना स्टार्ट कर देगा। अगर वहीं पे अगर लेफ्टी बैट्स जो है तो ऑलराउंड लेफ्टी बॉलर आ जाता है तो ये मान लो कि उसके ऊपर हावी हो जाएगा, तुरंत हावी हो जाएगा बैट्समैन के ऊपर, इसलिए कि भाई उसकी जो है तो गेंद को समझ ही नहीं पाएगा साली जा कहाँ रही है। तो ये मतलब, और इतना प्रेशर जो हो तो इतना हाई स्पीड से फेंकेगा कि वो साला चकभकिया जाएगा बैट्समैन, और चकभकिया जाएगा तो या तो उसका अंडा बच्चा फूट जाएगा या तो फिर वो जो है तो अपना विकेट छोड़ के हट जाएगा, मतलब या तो विकेट में डर से लग जाएगी। तो ये बात मान लो वेरी इंपॉर्टेंट। भाई मैं भी जो है तो अच्छा खासा जो है तो भाई क्रिकेट में खिलाड़ी हूँ तो मुझको पता है इतनी हाई स्पीड में बॉलिंग करता हूँ सामने वाला थर्रा जाता है बंदा, और बैटिंग तो भाई मैं लेफ्टी करता हूँ, जो बात है क्लियर। तो ये बात आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। तो ओके, अब यहाँ पे जैसे कि मोटी मिसाल, अब आपको देखना है कौन खतरनाक बॉलर है इसमें, क्योंकि जो भी खतरनाक बॉलर होगा सबसे पहले उसको ही उतारेगा मतलब सामने वाला कैप्टन, ये बात ध्यान रख लेना। इसलिए कि यहाँ पे पिच बॉलिंग भी सपोर्ट कर रही है, उसके बाद सामने थोड़ा वीक प्लेयर भी हैं, तो यहाँ पे क्या होगा बड़े जो है तो बॉलर को, जो खतरनाक बॉलर उसको उतार देगा तो भाई ऑटोमेटिक यार गिर जाएंगे सामने के बैट्समैन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो एडवांटेज मिल रहे हैं ना भाई, एक तो पिच बैट जो है तो बॉलिंग को सपोर्ट कर रहा है बॉलर को, उसके बाद खतरनाक बॉलर है, उसके बाद सामने जो है तो उतने अच्छे बैट्समैन नहीं हैं, तो भाई टेक ही नहीं पाएंगे, मतलब वो समझ ही नहीं पाएंगे। और कहीं लेफ्टी बॉलर आ गए उसके जो है तो सामने, तो वो तो भाई बिल्कुल ही गिर जाएगा। तो ये चीज़ आप लोग समझ लेना, ठीक है। जैसे इसमें जे बटलर उतर रहे हैं, उसके बाद ये उतर रहे हैं, उसके बाद ये उतर रहे हैं, तो भाई ये जो है तो यहाँ से फिर क्या होगा कि जैसे उमरान मलिक है भाई, home ground very important, Umran Malik है, उसके बाद एफ फारूकी, जैसे एफ फारूकी को उतार दिए इनके सामने तो इनको ठोक देगा, जैसे इसको ठोक दिया, इसको ठोक दिया, इनकम्फर्टेबल हो जाएगा। तो भाई एफ फारूकी को भाई उतार सकता है क्योंकि ये अच्छा बॉलर है, ठीक है।
उसके बाद उमरान मलिक है, होम ग्राउंड है इनका, और फारूकी भी होम ग्राउंड। भाई ये क्या है ना कि होम ग्राउंड ये आईपीएल है तो इंडिया में हो रहा, जाहिर सी बात है जिसके जितने भी इसके जो है तो बॉलर होंगे और पिच बॉलिंग को भी सपोर्ट करे तो इंडिया ही बॉलर को जो है ज़्यादातर विकेट मिलने के चांस है। इसलिए भाई आपको खुद दिमाग लगाओ कि जो है तो सामने क्या है कि फॉरेन कंट्री वाले बैटिंग कर रहे हैं और जो है तो इंडिया की भी बैटिंग कर रहे हैं, तो क्या होगा कि फॉरेन कंट्री वालों को ज़्यादा गिरने की जल्दी चांस है कि पिच बैटिंग उनको भाई पिच को उनको समझ में नहीं आते उनका, क्योंकि भाई फर्स्ट टाइम या दूसरी टाइम खेल रहे होंगे। और जो यहाँ पे बॉलर है भाई तो उसका होम ग्राउंड तो हमेशा बॉलिंग करने भाई हमेशा वो पिच पे खेलता है, तो उसको ज़्यादा इसीलिए भाई वो बॉलर भारी पड़ जाता है बैट्समैन के ऊपर। ओके, अगर ये सब चीज़ आप लोग समझ लेते हो तो हंड्रेड परसेंट आप हमारी तरफ प्रॉफिट करोगे, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना गाइस, आपको प्रॉफिट करवा कराऊंगा। आप लोग हाँ बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे को दबा दीजिए। और अगर गाइस जो हो तो हमारे टेलीग्राम पे अभी तक नहीं जुड़े तो टेलीग्राम पे आप लोग जुड़ जाइए, ठीक है। और जो टेलीग्राम पे आप लोग जुड़ जाओगे तो आपको मैं बनी बनाई टीम देता हूँ, वहाँ पे से अच्छा खासा भाई टीम लेके, अगर आप मेहनत नहीं करना चाहते हो, अगर आपको बिल्कुल नॉलेज नहीं तो अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हो बिल्कुल फ्री में, कोई पैसा नहीं लेता हूँ भाई जो टीम देने की, और अच्छा खासा जो मैं टीम से खेलता हूँ वही टीम आपको देता हूँ। तो गाइस अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye bye, love you all friend.